चेहरे का कालापन दूर करने के लिए यदि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो गई है, अनइवन स्किन टोन है, फेस पर बिल्कुल भी ग्लो नहीं है, इसको अप्लाई करने से आपकी स्किन एकदम क्लीन हो जाएगी, फेस से सारा मेल गंदगी एक बार में ही रिमूव हो जाएगा और आपकी स्किन एकदम सॉफ्ट और बच्चों की तरह सॉफ्ट सॉफ्ट और एकदम क्लीन हो जाएगी। तो इसके लिए आपको लेना है एक चम्मच चावल का आटा। नेक्स्ट मैंने इसमें ऐड की है कॉफ़ी पाउडर। चावल का आटा आपकी स्किन को वाइटनिंग करने में हेल्प करता है, फेस से मेल डर्ट को रिमूव करता है और कॉफ़ी पाउडर आपकी स्किन पर ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, आपकी स्किन पर चमक लाता है, ग्लो लाता है, सन टैनिंग को रिमूव करता है। और नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है लाल टमाटर। टमाटर को पहले अच्छे से धो ले, अच्छे से वॉश करने के बाद में आपको उसको हाफ कट करके उसका रस इसमें ऐड करना है, जूस। और फिर इसके बाद में आपको इसमें ऐड करना है दही। दही में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती है जो आपकी फेस पर फाइन लाइंस, रिंकल्स और फेस पर जो भी पिगमेंटेशन होते हैं, दाग धब्बे, काले निशान, उनको दूर करने में हेल्प करते हैं। यदि आपके फेस पर पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है, फाइन लाइंस है, रिंकल्स है, तो आपको वीक में एक से दो बार ज़रूर मसाज करना चाहिए। हमारे किचन में ही ऐसे बहुत से इंग्रेडिएंट हैं जिनका यूज़ करके आप स्किन केयर कर सकते हो और फेस पर इंस्टेंट ग्लो ला सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आपको पार्लर जाना होगा, आप घर में ही अपनी स्किन केयर ईजिली कर सकते हैं जो हमारे किचन में इंग्रेडिएंट होते हैं। हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं क्योंकि इनमें कोई केमिकल नहीं होता है, ये हमारी स्किन को हार्म नहीं करते हैं और ये हमारी स्किन पर नेचुरल ग्लो लाते हैं। जिनकी स्किन पर बिल्कुल भी ग्लो नहीं है तो भाई आसानी से अपनी स्किन केयर घर पर ही कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप किसी की हेल्प लें, खुद से आप अपनी स्किन केयर कर सकते हैं। तो आपको लेना है हाफ टमाटर, जो हमने आधा कट करके इसका जूस ऐड किया था, वही आपको टमाटर ले लेना है। और इस facial जो हमने बनाया है इसमें डिप करके आपको फेस पर अच्छे से रब करना है, हल्के हल्के हाथों से आपको मसाज करना है। यदि आपकी स्किन पर पिगमेंटेशन है, झाइयाँ हैं, काले निशान हैं, वाइट हेड्स की प्रॉब्लम है, तो टमाटर में ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है जो आपकी स्किन से सारी प्रॉब्लम्स को दूर करते हैं। यदि फेस पर ओपन पोर्स की प्रॉब्लम होती है तो उसे भी दूर करते हैं। नेचुरल इंग्रेडिएंट जो होते हैं धीरे धीरे वर्क करते हैं, लेकिन हमारी स्किन पे ग्लो प्रोवाइड करते हैं। और जो केमिकल वाली चीज़ें होती है वो जल्दी से हमारी स्किन पर इफ़ेक्ट तो ला देते हैं, बाद में हमारी स्किन को हार्म कर देते हैं। तो जितना हो सके नेचुरल चीज़ों का यूज़ करना चाहिए और अपनी स्किन केयर करना चाहिए। बहुत सी हाउस वाइफ ऐसी हैं जो अपनी स्किन केयर पर बिल्कुल ध्यान नहीं देती हैं। जो हमारी स्किन पर जो मेल गंदगी जमा हो जाते हैं वो हमारे पोर्स में इकट्ठा हो जाते हैं, फिर आगे जाके यही पिगमेंटेशन बन जाते हैं। तो इसलिए आपको स्किन केयर ज़रूर करना चाहिए। आपको वीक में एक बार तो facial ज़रूर करना चाहिए। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो।
आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आपको टमाटर से अच्छे से फेस पर मसाज कर लेनी है और इसके बाद में आपको अच्छे से मसाज करनी है। मसाज सर्कुलर मोशन में करें, नीचे से ऊपर की ओर। आप चाहें तो इसको अपने हैंड पर, लेग पर भी अप्लाई कर सकते हैं। टमाटर से मसाज करने के बाद में आपको अपने हाथों की हेल्प से मसाज करनी है। अच्छे से फेस पर, आइज़ के आसपास आपको राउंड राउंड मसाज करनी है और मसाज करने से ब्लड सर्कुलेशन भी बढ़ता है, जिससे आपकी स्किन पर ग्लो आता है, आपकी स्किन टाइट होती है। समय से पहले आपकी स्किन पर कभी भी रिंकल्स की प्रॉब्लम नहीं होगी यदि आप अपनी स्किन केयर करोगे तो। तो आपको अच्छे से मसाज करना है और मसाज करने के बाद में आपको नॉर्मल वाटर से अपने फेस को क्लीन कर लेना है, वॉश कर लेना है। तो फेस को अच्छे से मसाज कर लो और पाँच से दस मिनट आपको मसाज करनी है। मसाज करने के बाद में आपको अपने फेस को क्लीन कर लेना है और क्लीन करते से ही आपकी स्किन एकदम क्लीन हो जाएगी, ग्लो करने लगेगी। फेस को वॉश करने के बाद में आप देख सकते हैं लाइव रिजल्ट नेचुरल चीज़ों का हमारी स्किन पर बहुत अच्छा ग्लो आता है। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।